ओके, हेलो चैटर्स, माइ नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्ल चैटर्स दो पॉइस्ल और विषप थी, वह थी, 2.317 विएर्स लेगने, इस अफ्ते की बात करें तो गाइस, ये घट चुकी है, 5.4% और इस अफ्ते स्मैक्डाउन को विएर्स बेटर रहे है, 2.192, इस अफ्ते बेटर रहे है वह थी रहे हैं, अपने अलग अलग पुरान रिकॉर् है शायद इस वज़े से भी कि जो network है वो अलग है क्योंकि raw आती है USA network के उपर और Smackdown जो है वो Fox network के उपर आती है बट ऐसा भी नहीं कहूंगा कि इतने बेकार shows हो रहे हैं मतलब कुछ ताइम पहले तो भूत ही बेकार थे बट स्टिल WWE improve करने की कोशिच कर रही है और अगर ऐसा होता है तो भाई क्या पता WWE के भागे में कुछ बढ़िया आ जाए और उनकी ratings पे उनको increase होती भी दिखाई दे जाए अगली story के तरह बढ़ते हैं और गाईज ये जुड़ी है modern day महाराजा जिंदर महाल से ही अब गाईज मैं आपको बताया था कि WWE के पास जिंदर महाल के लिए अभी कोई plans नहीं है और सिर्फ यही एक reason है कि जिंदर महाल WWE में अभी वापस नहीं आ रहे वरना हो सकता था कि वो WrestleMania से पहली भी आ जाते WrestleMania के बाद भी आ जाते काफी जाता उनके बारे में rumors भी आ रहा थे कि Drew McIntyre के साथ उनको डाला जा सकता है लेकिन WWE ने वो भी नहीं किया अब guys मैं आपको बता दो कि खुद से जिंदर महाल ने इस बात को confirm कर दिया है और जब wrestling rumors ने जिंदर महाल से बात करी तो guys जिंदर महाल ने इस बात को clear कि वो 100% fit है और guys सिर्फ वेट कर रहे हैं WWE की तरफ से call का कि कब उनको WWE अप्रोच करती है और कब उनको store line के अंदर insert किया जाता है मतलब यहां से इस चीज़ उन्होंने clear कर दी जो rumors हैं वो सारे सच है इतने महीनों से जो आ रहे हैं कि जिंदर महाल अब fit हो चुके हैं क्योंकि last year से उनको injury हुई थी अब तक वो पूरी तरी के से recover हो चुके हैं अगर आप लोग उनको follow करते हैं social media के अपर तो आपको पता है क्योंकि तरफ से काफ़ सारी photos और videos आ रहे हैं जहां पर वो पूरे fit नज़र आ रहे हैं जिम में हो काफी hard work कर रहे हैं तो भाई पता रही कब तक WWE को लगेगा कि जिंदर महाल को लाने का सही मौका है और मैं तो चाहूंगा भी कि बाई WWE उस मौके का वेट करें क्योंकि शेमर्स की तरह महीनों पहले वापस लाके कुछ ना करने का भी कुछ फायदा है नी अब अगर WWE उनको इतना रोप कर रख रही है तो ऐसा हो सकता है कि जब जिंदर माल वापस आएं तो वो हमको मेजर स्टोर लाइन के अंदर देखने को मिल सकते हैं अगली स्टोरी की तरह बढ़ते हैं और गाईस यह जूड़ी है रेसल माया 37 से अब गाईस मैं आपको पिछले कुछ दिनों से रेसल माय 37 के बारे में काफे सारी बाते बता रहा हूं तो गाईस ऐसे में डबल लबली अब सोच रही है अभी से प्लैन भी क्योंकि आपको पता है रेसल मीनिया डबल लबली का काफी बड़ा इवेंट होता है ऐसा नहीं है कि एक महीने बाद रेसल मीनिया तो आपने सारी चीज़े प्लैन अभी से करना शुरू कर दी इसकी प्लैनिंग एक साल से भी पहले से होनी शुरू हो जाती है और जब जब डबल लबली को पता लग चुका है कि रेसल में 37 वैसे नहीं हो सकती जैसे कि वो चाहरे है जहां पर लोग आए या फिर अगर वहां की सिटी को प्रॉबलम है तो गाईस डबल लबली अपनी ज कालिफोर्निया से रेसल में करवाने में प्रॉबलम होती है तो गाईस डबल लबली अपने प्लैन्स को चेंज कर सकती है और गाईस अभी से डबल लबली ने अपना जो प्लैन भी है वो रेसल में 37 के लिए सोचना शुरू कर दिया है अब मुझे नहीं पता इसके बार में ज़्यादा डिटेल नहीं आई है कि आखे डबल लबली कौन से और लोकेशन कंसिर्टर कर सकती है लेकिन गाईस डबल लबली ने अभी से रेसल में 37 के बारे में सोचना शुरू कर दिया है आप लोग कॉमेंट करके बोल रेसल में 37 तो अब बहुत दूर है लेकिन डबल ल जो हैटकॉर्टर है उसके रूफ पर हमको एक रिंग देखने को मिल रही है और वहाँ पर डबल लबली जो है मैच इसको फिल्म करने वाली है अगर आपने स्टिल वो वीडियो नहीं देखी तो आपको इस समय आई बटन पर उसका फ्लैश हो रहागा है फिर आपको डिस्र करी हो बहुत ही अजीब तरीके से थी क्योंकि यहाँ पर डबल लबली ऐसा नहीं कि मैच को फ्लो में पूरा ही फिल्म कर रही है यहाँ पर काफे सारी यसी चीज है जहां पर सूप स्टार्स को पहले रुकवाया जा रहा है फिर उसे कहा जा रहा है कि चलो अपने अगले श कखाने वाला रहा था अभी यह तो नहीं पता कि डबल लबली ने क्या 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 फिल्म कर लिया यह वहाँ पर हो चुका है लेकिन जो मैच इसमें आपको थोड़ा से डिफरेंट देखने को मलेंगगे अब वो डिफरेंट कैसे होंगे थोड़ से सिनेमाटिक टैप के वैस जिसके सांद हम लोग बढ़ते हैं हमारी नेक्शन फाइल स्टोरी के तरफ जो की जूड़ी है रोमन रेंज से अब मैं आपको बताया था कल वाली वीडियो के अंदर कि कैसे डबल लबली ने रोमन रेंज के नेम कोई बैन कर दिया है विंसुक मैं नहीं चाते कि डबल लबल ज़्यादा हार्ड वर्काउट करते वे दिखा देते हैं आप लोग इस फोटो में भी देख सकते हैं रोमन रेंज पहले से काफी ज़ादा रिब नजर आ रहे हैं अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो लुके में के बास जिब रोमन रेंज आये थे तो उनकी जो म यो डबल अबली के अंदर आएंगे क्योंकि इस समय डबल अबली भी इस वाली सिचेशन के साथ कुछ भी नहीं कर सकती तो गैस फिलाल यही बात हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर जाए साधा बता सकता हूँ वीडियो भी इंपर एंड होती है अगर आपको से जुड़ी सारी बाते जानने को मिलती रहें से स्यू गाइज माइं नेक्स वीडियो